तो जैसा कि हम जा रहे हैं गौला के पुल के साथ तो तो है जोगता है आपका एक और न्यू ब्लॉग के अंदर और आज हम जा रहे हैं हल्दोवणी में मतलब आज हैं हम हल्दवानी के अंदर और हम कापी जगाओं को गूमेंगे जैसे कि न्यू जो इस्टेडियम बना है इस्टेडियम बगैरा गूमेंगे दिखाएंगे गाई साब को सब कुछ यो यो जो गिंदर आज पूरी हल्दवानी दिखा देगा आपको किसी ने सोची आओगी और यहां पर हमारे साथ में हैं कुछ ले भाई और रहें दोस्तों कि तो आपको पीछे दिखता होगा बाकी सब कच्रा पड़ा यहां पर ऐसा कुछ है नहीं जो कुछ है सब उदर ही है बाकी मैं उदर देखा दूं तुसाले कच्रा ना बता उने ही देखो सारा मतलब यह सब रोड़ पर डाल रखा है उदर सचरे डालने की सब कुछ है बट कहरा बदनाम ना करूं तो भाई साथ बहुत चल चुके हम बाकि आप यहां पर पीछे देख सकते हैं कि मतलब कितनी दूर हम चल चुके हैं आपको यहां पर पीछे दिखता होगा मतलब काफी दूर से हम आ रहे हैं काफी टैम हो गया हमें चलते हुए लेकिन काफी मज़ा आ रहा लेकि ठंड बहुत है भाई कुछ ना लाल चल रहे हैं आगे की तरफ पाली गाइस पहुच चोके हैं गोला की फुल पर और देशी कितना खतर्मा नजारा यहां का और यह भाई साब हमारे यहां बैठे हैं तो भाई साब कुछ कहना चाहोगी कैसा लग रहा है यहां बढ़ यह बढ़े लग रहा है जा रहा है अब जला यहां अब ही चला यहां कि रुष्भा वाला डान चलता हुआ जैसा की गाइस यहां से शुरुआऐस की हम यहां पॉँच कुके हैं यहां पहला गेट कर आगे शीज़ा की है थीझाड系 का पहला गेट और आगे से भी है एक तो इस तेडियूबर्या पुंच चुके थो आप देख सकते है यहां का नजारा यह है स्टेडिएम आपको आपको पीछे दिखता होगा इस आपको यह देख सकते हैं और बाकिक प्एकर और देख सकते हैं यहां इत FX कامॉपे girls सॉसायटी तो में अदर जानी किए नोन ती तो नहीं है P तो लोग जो भी आते हैं गूम फिरने के लिए यहां पर भार से ही मतलब है जो भी फोटो वगेरा जो भी कुछ पड़े करते सी और फिर चले जाते हैं तो गाइस आप देख सकते हैं यहैं इस टेडिय महल्द वानी का और यहां पर मैं गेट के अंदर से वीडियो बना रहा ह आपको नेक्स्ट ब्लोग में तब तक के लिए गज़ बाइब